हेलो गाइस, आपके अपने channel tasty and delicious food by Jyoti में आज हम बनाने जा रहे हैं। ये देखिए कितनी टेम्पटिंग रेसिपी है सच में, और इसका टेस्ट और मतलब ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। मार्केट में तो आपको मिल जाती है आसानी से, लेकिन मिलावट भरी हुई ज़रूर मिलती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है रबड़ी, कुल्हड़ रबड़ी। ये देखिए इसका टेक्सचर, ये बिल्कुल सिर्फ दूध और चीनी से बनी हुई है। ड्राई फ्रूट्स वगैरह तो आपकी मर्ज़ी है, आप डालें या नहीं, लेकिन वाकई में आप इसे मतलब अगर बनाएंगे ना तो मैं यकीन से कहती हूँ कि आप इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे और बाहर की मार्केट की तो आप कभी भी नहीं लाएंगे। मैं भी अब तक बहुत मार्केट की कभी-कभी मंगा ही लेती थी, लेकिन जब से ये बनाकर खाई है ना फ्रेंड्स, सच में विश्वास कीजिए आगे से तो मैं बिल्कुल मार्केट की मंगाना ही भूल गई हूँ। ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए, वाकई में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे कहने से एक बार जिस तरह से मैंने बनाई है रेसिपी उस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा, सिर्फ चीनी और दूध से। तो ये देखिए हम बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई में पहले हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे दूध गर्म करने से पहले। तो ये एक लीटर दूध हमने लिया है ताकि दूध नीचे चिपके नहीं, इसलिए मैंने उसमें पानी डाला है। लेकिन वैसे तो ये नॉन स्टिक पैन है तो इसमें वैसे भी नहीं चिपकेगा, लेकिन आपको बताने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है। तो ये फुल फैट क्रीम वाला दूध है, इसे हमें अच्छे से बॉयल करना है। ये देखिए लगातार चलाते रहना है और गैस की फ्लेम अभी तो तेज़ रखनी है, और जैसे ही बॉयल आ जाएगा एक तो फिर हम गैस की फ्लेम को थोड़ा कम कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए लगातार हमें इसे पकाना है। यकीन मानिएगा फ्रेंड्स, सच में बहुत ही Tasty रेसिपी है। वाकई में ना मैंने इसमें कोई पनीर डाला है, ना कोई कॉर्नफ्लावर डाला है, ना अरारोट, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं डाला है, ना मावा डाला है। बिल्कुल ये जो दूध है इसी से बनेगी ये, और आप सच में बनाइएगा, इसका टेस्ट आपको आ, मतलब आप, मैं कहती हूँ कि आपको यकीन हो जाएगा कि मार्केट की जितनी भी होती है ना वो सब मिलावटी होती हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए दूध जो है उबल चुका है, तो इस तरीके से इसमें चारों तरफ से मलाई की परतें इकट्ठी होंगी, तो आपको उसे उतार उतार के दूध में ही मिक्स करना है। ये देखिए इस तरीके से इसे बॉईल करना है। तो आप लगातार चलाते रहें, नहीं तो दूध उफन सकता है, इसीलिए इसके पास रहना है। बस एक, मैं आपको कहती हूँ ये एक दो मिनट में बनने वाली रेसिपी नहीं है। हाँ, आप अगर कॉर्नफ्लावर डालते हैं या और कई चैनल्स पे भी दिखाते हैं कि दो मिनट में रबड़ी तैयार, तो वो तो मैं नहीं कहूँगी आपसे झूठ। इसमें आपको पूर्ण रूप से एक से सवा घंटा लग जाएगा, लेकिन जब ये बनकर तैयार होगी ना तो वाह वाह ही आप सच में लूटेंगे मतलब घर वालों की। तो ये देखिए इसकी मलाई इस तरह से ऊपर आती जाएगी और इसे आपको इसी पे इकट्ठा करना है साइड में।
ये हमने केसर डाल दिया है। केसर से एक तो इसका कलर बहुत अच्छा आएगा, पीला जो रंग होता है एक्चुअल रबड़ी का, आप वैसे वाइट भी बना सकते हैं। और अगर केसर नहीं है तो आप कलर डाल लें, लेकिन हम बोल रहे हैं कि इसमें किसी तरीके की कोई मिलावट नहीं करनी है, हमें प्योर बनानी है एकदम। तो इसलिए मैंने इसमें केसर डाला है और इलायची को कूट कर डाल दिया है। ये चार पांच इलायची को मैंने कूट कर डाला है। आप इलायची पाउडर की जगह एक बार हाथ से क्रश करके, मतलब जो कूटते हैं हम खलबत्ते में, वो वाली इलायची ज़रूर डालें इसमें। और अब ये जो मलाई है, ये देखिए मलाई की जो परतें हैं, इसे उतार कर दूध में डाल दें। पहले तो हमें इसे इकट्ठा करना है ऊपर और फिर इसी में मिक्स करते जाना है। तो इस तरीके से जो हमारी मलाई वाली जो रबड़ी है एकदम लच्छे वाली तैयार होगी, ना किसी तरीके की कोई मिलावट, ना कॉर्नफ्लोर, ना पनीर। वो भी मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी कभी, लेकिन आप एक बार तो ये प्योर जो बनाकर मैं बता रही हूँ, आप इसी तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए जैसे जैसे दूध बॉयल हो रहा है और हमारी जो रबड़ी है वो थोड़ी कम होती जा रही है क्वांटिटी में, और केसर ने भी अपना कलर छोड़ दिया है तो ये पीली हो गई है। ये देखिए अब इस स्टेज पे हमें इसमें चीनी डालनी है। तो फ्रेंड्स आप ध्यान रखें कि एक किलो दूध जो हमने लिया है तो उसमें चार चम्मच चीनी ही डालें, क्योंकि जैसे जैसे रबड़ी बनेगी तो वो क्वांटिटी में कम होगी, तो बहुत ज़्यादा मीठा जो है इसमें पसंद नहीं आएगा, अच्छा नहीं लगेगा, तो क्वांटिटी चीनी की कम ही रखें। वैसे आप पे डिपेंड करता है, अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो और डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से जैसे जैसे ये बनती जाएगी, इस पर इस तरह से लच्छे अपने आप ये इकट्ठे होते जाएंगे जो पड़ते हैं दूध की। तो ये देखिए इन्हें खुरच खुरच के आप इसी में मिक्स करते जाएं। ये देखिए कितनी गाढ़ी अभी से ही लग रही है। अब इसमें हमने क्या डाल दिया है, ये ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। तो ड्राई फ्रूट्स में सबसे पहले हमने डाला है इसमें पिस्ता, तो पिस्ते की कतरन आप डाल दें। अब ये हमने कुछ बादाम डाल दिए हैं, काजू बादाम, आपको जो पसंद है ड्राई फ्रूट्स वो डाल दें। पर हाँ, किशमिश इसमें अच्छी नहीं लगती है, अगर आप खाना पसंद करते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो देखिए अब इसे फिर से लगातार चलाना है, और क्योंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले चीनी डाली थी तो वो भी घुलेगी, तो थोड़ा सा पतला हो गया था। और ये जो मलाई के जो लच्छे हैं ये बहुत ही Tasty लगते हैं, बहुत Tasty लगते हैं। तो आप इसे अच्छे से इनमें अच्छे से रबड़ी में ही मिक्स करते जाएं। ये देखिए हमारी रबड़ी गाढ़ी हो गई है, और इसे बनाने में सच में एक घंटे से थोड़ा सा पाँच दस मिनट ऊपर टाइम लगेगा, लेकिन ये जब बनकर तैयार होगी ना तो इतनी तो खुशबू आपके किचन में फैलेगी और बहुत ही स्वादिष्ट ये बनेगी। ठंडी ठंडी रबड़ी आप फ्रिज में रख कर इसे खाएं, वाकई में सबको मज़ा आ जाएगा। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें मेरे कहने से। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इसके लच्छे देखिए, अभी से देखिए कितने गज़ब लच्छे इसके बने हैं। और हमने इसमें कुछ नहीं मिलाया है, खाली जो दूध है उसी को आपको इसमें लगातार चलाते हुए सुखाना है, क्योंकि अगर हम दूध को छोड़ देंगे तो वो जल जाएगा नीचे। तो इस तरह से ये देखिए पूरी हमारी रबड़ी तैयार हो गई। इसे मैंने रख दिया था ठंडा होने के लिए। ये देखिए, देखिए इसका टेक्सचर देखिए, आपके मुंह में पानी आ गया होगा देखते ही। तो आप इसे ज़रूर घर पर ट्राई करें। और कुल्हड़ में हम इसे सर्व कर रहे हैं। ये देखिए तो आप देखिए इसका टेक्सचर मैं बिल्कुल पास से आपको जूम करके दिखा रही हूँ। तो आप इस तरह से अपने घर पर बनाएं, सभी को बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियोस को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी रबड़ी तैयार है, बिल्कुल प्योर रबड़ी है, हंड्रेड परसेंट प्योर रबड़ी है। और इसे आप गार्निश कर दीजिए ड्राई फ्रूट्स के साथ। ये देखिए, ये लीजिए आपके लिए मैं आपको दिखाकर आपको सर्व करती हूँ। तो आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।